Hello friends, welcome back my YouTube channel. दोस्तों कैसे हो आप लोग, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस video दोस्तों इस video में multimeter को केवल पाँच मिनट में चलाना सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं ये video. तो दोस्तों आपका एक नॉर्मल multimeter है, ठीक है। इसका कुछ मॉडल नंबर आप लोग दे सकते हैं डी टी आठ सौ तीस डी, ठीक है दोस्तों। इस मॉडल में और भी multimeter आते हैं। ये आपका नॉर्मली आपको मार्केट में डेढ़ सौ से दो सौ में आसानी से मिल जाता है, ठीक है। यदि आप लोग इलेक्ट्रॉनिक काम करते हैं, रिपेयरिंग करते हैं और सीखना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस multimeter को साथ ही साथ ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको एक फंक्शन समझा देता हूँ, इसके अंदर जो फंक्शन है वो किस किस चीज़ों के हैं। फ्रेंड्स यदि आपको सीखना है थोड़ा टाइम देना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ आप लोग दे सकते हैं दोस्तों, एक बार ध्यान से सुनना, ठीक है। तो यहाँ दे सकते हैं वी बना हुआ है, यहाँ पर भी वी बना हुआ है, ठीक है। ये जो यहाँ से एक लाइन खींच रही दोस्तों, ये एक सेक्शन है, यहाँ से जो लाइन खींची है वो दूसरा सेक्शन, जो लाइन के अंदर आ रहे फ्रेंड्स ये एक सेक्शन है, ठीक है। बाकी उस उसके अंदर जो भी फंक्शन है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं वी है, वी का अर्थ होता है वोल्टेज, यानी कि इस multimeter से इस सेक्स, इस सेक्शन पर हम वोल्टेज को मेजर कर सकते हैं। यहाँ पर भी वोल्टेज मेजर कर सकते हैं, यहाँ पर भी वोल्टेज मेजर कर सकते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस बस इतना है एसी और डीसी का, यानी कि बैटरी का करंट और जो बिजली से आता है वो करंट, उन दोनों का। तो दोस्तों जहां आपको लाइन देखने को मिल जाएगा वो आपका बैटरी वाला करंट हो जाएगा, जिसमें प्लस माइनस हो, पोलरिटी वाला, ठीक है, जिसमें आपका प्लस और माइनस होता है वो करंट आपको यहाँ पे चेक करना होगा, जहाँ पे वी के साथ लाइन बना हो और जहाँ वी के साथ वेव बनी हो, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये वेव है, साइन वेव है दोस्तों। तो इसके अंदर हम घर की जो बिजली आती है, घर में जो सप्लाई आती है दो सौ दस वोल्ट से लेकर ढाई सौ वोल्ट तक, आप इसको इस पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको डीसी चेक करनी है, जहाँ पे प्लस और माइनस हो, इसमें बिना प्लस माइनस वाले चेक कर सकते हैं लगभग साढ़े सात सौ वोल्ट लास्ट, और डीसी में आप लोग हज़ार वोल्ट तक लास्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। इतना सेक्शन अब क्लियर हो गया। अब आगे आते हैं, तो आगे का सेक्शन है फ्रेंड्स ओम्स का। इतने से यहाँ तक के अंदर आप लोग चेक कर सकते हो रेजिस्टेंस, कोई भी आपका रजिस्टर हो, यदि आप लोग इलेक्ट्रॉनिक के फील्ड में हो तो आपको पता ही होगा फ्रेंड्स रेजिस्टेंस के बारे में। तो इतना जो सेक्शन है वो रेजिस्टेंस का है, और जो ओम होता है उसका फ्रेंड्स यूनिट होता है मापने का, ठीक।
यहाँ पर आपको
चेक होगा, यहाँ पर ओम चेक होगा, बाकी जो के के आ रहा है वो किलो ओम्स में चला जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो सेक्शन है फ्रेंड्स वो बीप का है। जैसे आपको कोई वायर चेक करनी हो वो सही है खराब है, या फिर कोई डायोड चेक करना हो, कोई Transistor check करना हो, तो वो आपका इस सेक्शन पे चेक होगा, चाहे वो कोई एलईडी ही क्यों ना हो। दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक में सबसे ज़्यादा चीज़ चेक होती है वो आपकी बजर वाली रेंज पर चेक होती है, ठीक है। इसके बाद है एक स्क्वायर वेव्स। तो दोस्तों इसका कोई काम नहीं है खास ऐसे multimeter में, ठीक है, ये डीएसओ वगैरह के लिए होती है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। इसके बाद है एच एफ ई। दोस्तों इसका भी कोई इतना लेना देना नहीं है। ये जो होता है, जो इतना सेक्शन देख रहे हैं फ्रेंड्स आप लोग एन पी एन और पी एन पी, तो आप लोग Transistor जब इसके अंदर लगाएंगे तो बस यहाँ पे कुछ रीडिंग शो करेगी और कुछ नहीं है फ्रेंड्स इसका फंक्शन। बाकी आप लोग Transistor को यहाँ पे आसानी चेक कर सकते हैं, ठीक है। Transistor हो गया, मॉसफेट हो गया, आसानी से यहाँ पर चेक कर सकते हो। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग ये टेन एम्पियर है फ्रेंड्स। ये जो सबसे ऊपर वाला सेक्शन देख रही है और नीचे वाला सेक्शन, इनमें लगाकर किसी भी लोड को हम मेजर कर सकते हैं फ्रेंड्स। Multimeter के प्रोब को यहाँ पर सेट कर लेना, नॉब को, और एक कॉमन में लगा रहेगा, एक आपका लगेगा सबसे ऊपर वाली में टेन एम्पियर में। और किसी भी बैटरी और क्या नाम है आपको ले लेना है कोई लोड, उसके आप सीरीज में लगाओगे तो यहाँ पर उसका जो एम्पियर होगा वो हमें शो होगा। इसके बाद ये जो है ये मिली एम्पियर में फ्रेंड्स, ये मिली एम्पियर हो गया, ये माइक्रो एम्पियर हो गया फ्रेंड्स, जो कि मिली एम्पियर से भी कम हो गया, ठीक है। तो जो हमारा मेन सेक्शन है ये वोल्टेज का है, एक रेजिस्टेंस का है और एक ये डायोड वाला है, ठीक है। तो इतना मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले डीसी पे आ जाते हैं। डीसी में हमारी बैटरी आ जाती है फ्रेंड्स, जिसमें प्लस और माइनस हो, बस बैटरी से मतलब नहीं है। अगर आपका प्लस और माइनस है तो वो डीसी है। अभी आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स multimeter, ये जो आपका प्रोब लगाना है एक ब्लैक वाला होता है माइनस के लिए और जो रेड वाला होता है वो पॉजिटिव के लिए। तो जो माइनस वाला है वो हमेशा कॉमन में लगा रहेगा, बाकी जो आपका पॉजिटिव वाला है ये वी ओम्स पे लगेगा। इन बाकी सारे फंक्शन में यूज़ करने के लिए जो सबसे ऊपर वाला फंक्शन है फ्रेंड्स, ये बस है डायो क्या नाम है, ये जो ऊपर वाला फंक्शन है ये सिर्फ आपका क्या नाम है करंट चेक करने के लिए होता है, ठीक है। बाकी कुछ भी चेक करना हो तो आपका ये वी ओम्स मेगा ओम्स में लगा रहेगा, मेगा एम्पियर, ठीक है। तो इनमें से किसी में भी कोई से भी प्रोब लगा लेते हैं हम फटाफट इसके ऊपर। जैसे कि हमने ले लिया प्रोब, ये बैटरी के दो टर्मिनल्स हैं। अब इनके ऊपर हम बैटरी के टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। तो अभी आपको कुछ रीडिंग देखने को मिल रही है फ्रेंड्स। रीडिंग जो आ रही है वो आ रही है 2.4, तो आपकी रीडिंग आ रही है 2.4, ठीक है दोस्तों। हमने किस पर रखा है 200 पर। अगर आप लोग 20 पर कर देंगे इसे तो यहाँ पर देख सकते हैं जो दोस्तों आप लोग ध्यान से देखिए पहले इसके अंदर ये जो आपका डॉट दिख रहा है, डेसिमल दिख रहा है फ्रेंड्स, जैसे 200 पर करोगे एक और आगे चला जाएगा, अगर 1000 पर कर दोगे तो ये हट जाएगा यहाँ से, देख सकते हैं। नीचे करोगे तो एक डेसिमल आ जाएगा, यानी जो पॉइंट के बाद वाले नंबर होते हैं वो इसमें हमें देखने को मिलेगा। यदि आपका 20 वोल्ट से नीचे है तो 20 वोल्ट से नीचे पे चेक करो। यदि फ्रेंड्स 20 वोल्ट पर आप चेक कर रहे हो और इससे ज़्यादा वोल्टेज हो तो यहाँ पर आपको 1 सौ कर जाएगा, क्योंकि वोल्टेज ज़्यादा है तो आपको 200 पर कर देना होगा तब, ठीक है। अभी हमारी जो बैटरी है वो 20 वोल्ट के अंडर के अंदर आती है, यानी कि लगभग 4.2 वोल्ट। अब देखना आप लोग, ये बैटरी का टर्मिनल लगा दिया, हमारे वोल्टेज जो आ रहा है 2.4 आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन एक निशान आपको देखने को मिल रहा होगा माइनस का, इसका अर्थ ये है कि जो आपने प्रोब लगा रखी है वो उल्टी लगा रखी है, ठीक है। अभी सीधी लगा के दिखाता हूँ मैं आपको, तो देख सकते हैं माइनस का निशान हट चुका है और वोल्टेज आ रहा है 2.45, ठीक है। अगर फ्रेंड्स एक आगे कर दूं मैं तो जो एक पॉइंट है वो पीछे आ जाएगा, यानी कि अब एक पॉइंट नहीं दिखाई देगा। पहले क्या दिखाई देता हमें 2.45, अब आ रहा है 2.4। अगर एक और कर दे तो सिर्फ हमें 2 वोल्ट दिखाई देगा, ओनली 2 वोल्ट्स। तो अभी देख सकते हैं आप लोग, ये हमने लगा दिया, ओनली 2 आ रहा है। अगर पॉइंट का देखना है तो हमें सबसे कम वाली वैल्यू पे रखना पड़ेगा, रेंज पर रखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने डीसी का सेक्शन आगे समझ में आपको। अगर फ्रेंड्स एक वोल्ट से भी कम होता है वोल्टेज तो आपको यहाँ पे चेक करना होता है 200 मिली वोल्ट में। अब आ जाते हैं डायरेक्ट एसी वाली पर। हमारे घरों में 200 से ऊपर आती है तो हम 750 पर कर लेते हैं। अब एक एसी बोर्ड ले लेते हैं, बिजली का बोर्ड ले लेते हैं कोई सा।
तो दोस्तों इसको अंदर, इसको हमने सप्लाई से कनेक्ट कर दिया, इसको ऑन कर लेते हैं। सावधानी आपको ये रखनी है दोस्तों बिजली को चेक करते वक्त कि जो आपका प्रोब है कहीं से कटा वटा ना हो, ठीक है। बाकी इस तरीके से रख लो और सावधानी से यहाँ पर देखना है कि इस पर सेट है कि नहीं। इस पर सेट है तो इसके अंदर प्रोब लगा सकते हैं। एक मिनट दोस्तों, अब देख सकते हैं आप लोग, तो यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं 226 वोल्ट। हमारे घरों में आता है 210 से ऊपर ऊपर, ठीक है, 210 से ऊपर और 250 से नीचे। तो अपने एसी चेक करना भी आ गया दोस्तों। अब इसके बाद वाले सेक्शन पर आ जाते हैं रेजिस्टेंस वाले पे। अगर आपको रेजिस्टेंस चेक करना है तो सबसे पहले आपको कर लेना है 200 ओम्स पर, और कोई से भी एक रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं इसके अंदर से हम। तो एक हमने रेजिस्टेंस निकाल ली है, अब इसकी वैल्यू हमें नहीं पता क्या है। और एक चीज़ आपको और ख़ास ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि ये जो आपका प्रोब है इस तरीके से यदि आप लोग चेक करते हो तो आपको नहीं करना, क्योंकि हमारे अंदर भी कुछ ओम्स होते हैं। हमने कर लिया अभी दो दो हज़ार, देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, टू मेगा ओम्स पर कर लिया है। यदि आप लोग उसको पकड़ोगे ऐसे तो यहाँ पर कुछ वैल्यू शो करेगी, क्योंकि हमारे अंदर भी कुछ रेजिस्टेंस होते हैं। तो जब भी आप रेजिस्टेंस को चेक करो तो किसी एक प्रोब को छोड़ दो और एक कोई पकड़ो, ठीक है। अब कोई भी रेजिस्टेंस ले लो, कितने किलो ओम्स ओम्स का हो, आपको सेट कर लेना है किस पर, 200 ओम पर। और उसके बाद इसको कुछ इस तरीके से पकड़ लेना है सिर्फ एक को। अब वैल्यू देखनी आ रही है कि नहीं, अगर नहीं आ रही तो एक पॉइंट आगे बढ़ा दो, अभी नहीं आ रही तो एक पॉइंट और आगे बढ़ा दो, यदि अब भी नहीं आ रही तो एक पॉइंट और आगे बढ़ा दो। तो यहाँ पर कुछ रीडिंग आ रही है और रीडिंग आ रही है सिक्स सेवन पॉइंट एट। और ये जो कलर कोडिंग के हिसाब से जो हमारा रेजिस्टेंस है फ्रेंड्स वो है अड़सठ किलो ओम्स, यानी थोड़ा बहुत अप डाउन आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा सा प्रोब इस जो हमारा प्रोब है इसके अंदर भी कुछ रेजिस्टेंस होती है और थोड़ा बहुत आपको multimeter में अप डाउन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा अंदाज़ा लगाना पड़ेगा। जैसे सिक्स सेवन पॉइंट एट था तो इसका अर्थ ये हो गया फ्रेंड्स कि हमारा अड़सठ किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, ठीक है। इसी प्रकार यदि इसकी इससे ज़्यादा वैल्यू की होगी तो वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। अगर इससे ज़्यादा होगी, दो सौ दो मेगा ओम से ज़्यादा होगा तो आपको रीडिंग देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ये सेक्शन भी आपको आ गया। अब आ जाते हैं फटाफट डायोड वाले पर। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग हमने एक डायोड ले लिया है, ठीक है। अब इसमें आपको सिल्वर वाली जो पट्टी देखने को मिल रही है फ्रेंड्स, ये हमारी होती है नेगेटिव और बाकी जो ब्लैक साइड होती है पॉजिटिव। इसकी मैंने फ्रेंड्स एक फुल डिटेल वीडियो बना रखी है, इसका जो वीडियो का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा, और आपका कन्फ्यूजन भी दूर हो जाएगा कि ये जो सिल्वर वाला होता है ये प्लस होता है और जो ये ब्लैक वाला होता है माइनस होता है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं। अभी हमने ये जो फ्रेंड्स माइनस जो जो प्लस वाला है इसके ऊपर हमने माइनस लगा दिया और माइनस से प्लस, तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स कोई रीडिंग नहीं आ रही है, ठीक है। यदि आपकी कोई रीडिंग आ रही है तो जो आपका डायोड है वो ख़राब है, यहाँ पे आपको रीडिंग नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जो डायोड है अभी रिवर्स वाइज में लगा हुआ है। जब इसको फॉरवर्ड वाइज में लगाएंगे फ्रेंड्स, यानी जो सिल्वर वाला माइनस है इसको जब माइनस पे लगाएंगे और प्लस वाले को प्लस पे, तो आपके यहाँ पे रीडिंग देखने को मिलनी चाहिए। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे रीडिंग आ रही है, तो जो आपका डायोड है ये सही है। जो डायोड होता है फ्रेंड्स यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि एक दिशा में वर्क करने वाला कॉम्पोनेंट, ठीक है।
तो आपको डायोड चेक करना। आगे बात करते हैं बीप की। तो बीप में क्या होता है दोस्तों, जब आप लोग इन प्रोब को शॉर्ट करते हो तो आपको एक बीप साउंड देखने को मिलती है, तो सुनाई दे रहा होगा आपको। अब जैसे आपके पास ये वायर है, अब आपको ये नहीं पता कि ख़राब है सही है, मान लीजिए बीच में कहीं से भस्ट हो रही हो, ठीक है, तो आपको बस कोने कोने पर लगाकर चेक करना है साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो देख सकते हैं यहाँ पे बीप आ रहा है, यानी ये जो वायर है ये सही है। और दोस्तों आप Transistor भी चेक कर सकते हैं, उसकी भी एक वीडियो बना रखी है, वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन एंड वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ख़त्म हो चुका है, बस इतना ही था multimeter फंक्शन, ठीक है दोस्तों। अगर कुछ और रह गया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। बाकी कैसी लगी वीडियो, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों। तो वीडियो कर दे लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकन प्रेस कर दे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक ले जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।